उज्जेन जीले के घट्या जेलसिल के खेर खेडी गाउं निवासी गरीब मजदूर का आधारकार नहीं बना तो फिर शासन की योजनाओं का लाग कैसे मिलेगा ग्राम पंचायत रूड जी के खेर खेडी गाउं का मामला सामने आया है जहां पर एक गरीब को देखा जा सकता है कि वह किस प्रकार से टार्ट पन्नी की जोपड़ी बना कर गाउं के बाहर रह रहा है और अपना जीवन गुजर बसर कर रहा है इस गरीब किसान का ग्राम पंचायत के सरपंच सचीव और अन्नी जन प्रतिनीदियों ने कोई मदद नहीं की और इसका अभी तक आधर कार्ट परिचेपत्र तक नहीं बना है इसकी वज़े से युवक अपनी पहचान तक दर्ज नहीं करवा सकता है आधर कार्ड ही नहीं ह अधर के सब्सक्राइब को नहीं को नहीं होगा करते हैं यह जो तूटा हुआ मकान में पननी वाला यह है इनके पास तो मकान भी नहीं है और आधार काड भी नहीं क्यों नहीं बना और क्या समझ से क्यों नहीं बन पाया क्या मालूम सर क्या समझ से लेकिन आधार काड नहीं है और मकान भी नहीं है अब फिर से बनेगा अच्छा पर यह से रहते हैं यह कोई पर लाफ तो मिले ली पा कि इसके अपने पताय नहीं पंचायत के सर्पपंच हैं उनको बताये नहीं आपने किसान ने, आदमें अपने सूच पड़ते भी तो आपने बताये ने उनको ने बताये तो उनके किमारा कर नहीं है तो यह जो है खेर खेड़ी ग्राम पंचायत ब्रून जी जो ग्राम पंचायत है उसका खेर खेड़ी गाव जहां पर एक जो ब्रद है कालू सिंग जी वह नवास करते हैं और धरातल पर अगर देखें तो जो इनसान का सबसे महत्पून दस्तावेज होता है आधार काड पहचान के रूप में सास के काम में इस्तेमाल किया जब वहीं नहीं बन पाएगा तो फिर किस प्रिकार से आम नागरिक अपने अधिकार अपने यूजना और अन्य दस्तावेजि को कंप्टिट करवा पाएगा इस प्रिकार से यहां पर दिखाई दे रहा है यह मामला कि एक नागरिक का आधार काड नहीं क्या बजा रही क्या इस्तित्या रही और क्यों यह आधार कार्ड क्यों नहीं बन पाया और क्या करते हैं यह सर्मजदुरी करते हैं यह गाओ में कितने वर्सों से यहां पर निवास कर रहे हैं यह सर्में इनको यहां पर कम से कम 10 साल से देख रहे हैं तो देखा कि किस परकार से यह जो ग्रामिंड आप देख रहे हैं मेरे पास में हापा जो खड़े हुए हैं में हम आपको दिखा रहे हैं कि किस परकार से यह जो ब्रद्ध है कालु सिंगी इनका सबसे महत्पूर्ण जो है आधार कार्ड है जब वही नहीं बन पाया जब आधार कार्ड नहीं होगा अन्योजनाव का लाप कैसे मिलेगा उज्जेंसे विरिंदे शर्मा वोइस ओफ र झाले